हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे एक नई स्कीम के बारे में डिस्कस जो आप लोगों के Supervisor Exam में मेंशन है, उसके बारे में पूरा डिटेल में पढ़ेंगे। तो क्या है पालना स्कीम, इसको हम लोग दो पार्ट्स या मैक्सिमम टू मैक्सिमम तीन पार्ट्स में कवर करेंगे, क्योंकि इस स्कीम में जानने वाली चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। तो जो लोग इस चैनल पर नए हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार हम बात करेंगे सिलेबस के ऊपर। तो आप लोगों को जैसे कि पता है, हम लोगों ने शुरुआत करी थी लाडली बेटी स्कीम के साथ, उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था स्टेट मैरिज असिस्टेंस स्कीम, और आज हम करेंगे Palna convergence of Anganwadi centre into creches, इसके ऊपर डिटेल में डिस्कशन। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये जो पूरा सिलेबस है आपका, जो छह सेक्शंस में डिवाइडेड है, हमारी टीम की तरफ से कोशिश है कि हम लोग फरवरी लास्ट वीक तक इसका पूरा सिलेबस जो है वो ख़त्म करवा देंगे, और उसके बाद आप लोगों के जो टेस्ट हैं, जो पूरे स्टेट यूटी बेस्ड आप लोगों के टेस्ट कंडक्ट करवाएंगे। हर एक टॉपिक पे आप लोगों को Topic Tests और प्रैक्टिस शीट जो है वो मिलना अब शुरू हो जाएगी। थोड़ा सा डिटेल में मैं आपको बता दूं तो अभी तक देखो हम लोगों ने, और हाँ स्पेशलाइजेशन की जो क्लासेस की बच्चे बात कर रहे थे, इसकी क्लासेस भी अब आपकी आज से डेली बेसिस पे ऐप पे शुरू हो जाएगी, आप वहां से उसको पढ़ सकते हैं। अब डिटेल में किस तरीके से अप्रोच होगी उसके लिए मैं आपको अलग से बताऊंगा। अगर आप लोग ये कोर्स लेना चाहते हैं तो आपको हमारी ऐप पे Complete Course मिल जाएगा, जिसमें पीडीएफ नोट्स, टेस्ट और वीडियो लेक्चर्स आपको मिलेंगे। साथ ही साथ आपको इस बार वर्कशीट भी जो है वो साथ में प्रोवाइड करवा दी जाएगी हर एक टॉपिक के बाद। तो आप लोग ये ले सकते हैं। अभी आपको बता दूं, अगर आप कोड यूज करेंगे प्राण, आपको 40% डिस्काउंट जो है इस पूरे कोर्स पे मिल जाएगा। हार्डली 500-600 रुपए में ये कोर्स आपको मिल जाएगा, जो बाहर अगर आप 20-30 हज़ार रुपए की कोचिंग मिलेंगे तो उससे कहीं गुना ज़्यादा बेटर होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं अब हम स्कीम के बारे में। देखो, पहले हम लोगों ने पढ़ा था लाडली बेटी स्कीम को। लाडली बेटी स्कीम में हम लोगों ने पढ़ा था कि किस तरीके से आपका जो है दो फेज में चीज़ें चलाई जाती हैं। पहले में आपकी रेकरिंग डिपॉजिट ओपन होगा, 14 साल के लिए वो चलेगा। उसके बाद आप लोगों का हम लोगों ने देखा था कि वही अमाउंट जो है वो एक आपकी एफडीआर में या फिर क्यूमुलेटिव टर्म डिपॉजिट में कन्वर्ट हो जाएगा 7 साल के लिए, और उसके बाद बेटी को वो मिल जाएगा। क्यों किया गया था? ताकि जो बेटियां हैं या जो डॉटर्स हैं या जो गर्ल चाइल्ड हैं वो किसी पे बर्डन ना बने। ठीक है, ये पहली स्कीम में पढ़ा था, ओवरव्यू दे रहा हूँ। दूसरा हम लोगों ने पढ़ा था स्टेट मैरिज असिस्टेंट स्कीम के बारे में। अब यहाँ पे हम लोगों ने क्या देखा था, यहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि लड़की अगर 18 साल की होगी, उसके बाद आ, हम लोगों ने दूसरा क्राइटेरिया देखा था कि 50,000 रुपये की असिस्टेंस जो है वो मिलेगी Social Welfare Department के द्वारा। ये चीज़ होगी, डीसी जो है वेरीफाई करेंगे कि सब चीज़ें हैं या नहीं। और 2025 से क्या हो जाएगा कि एट्थ पास जो है एक मिनिमम क्राइटेरिया रखा जाएगा। ये हम लोगों ने पूरा डिटेल में पढ़ा था। I hope आपको वो चीज़ें क्लासेस याद होंगी। मैं बार बार रिपीट इसलिए करता हूँ क्योंकि हर एक जो स्कीम है कहीं ना कहीं किसी एक दूसरी स्कीम के साथ रिलेटेड होती है। आज हम पालना स्कीम के बारे में बात करेंगे। पालना स्कीम शुरू करने से पहले नाम से आप लोगों को समझ आ चुका होगा कि स्कीम क्या है। थोड़ा सा डिटेल में जाने से पहले ना मैं आपको कुछ स्टैट्स बता देता हूँ। हो सकता है कि पेपर में आपको वो क्वेश्चन जो एक एमसीक्यू है वो डायरेक्ट यहीं से पूछा जाए। अगर मैं बेसिक इंट्रोडक्शन की बात करूं तो देखो होता क्या है।
अभी जो हम लोगों ने लाडली बेटी स्कीम पढ़ी थी वहाँ पे एक अलग मोटिव था। क्या था वो? ये था कि जो हमारा सेक्स रेशो है, जो बहुत ज़्यादा गैप आ रहा है, उसको किस तरीके से कम किया जाए, इसीलिए गर्ल चाइल्ड के लिए ये स्कीम्स निकाली गई। स्टेट मैरिज असिस्टेंट में हम लोगों ने असिस्टेंट स्कीम में क्या देखा था कि जो गर्ल चाइल्ड है उनको किस तरीके से 18 साल की उम्र तक जो चाइल्ड मैरिज है एक तो उसको अबॉलिश करें, जो बाद में खर्चा होता है शादी पे उसको किस तरीके से कम करें, इसलिए पचास हज़ार रुपये की असिस्टेंस की बात करी गई थी। अब आज की जो स्कीम है पालना, इसमें भी कहीं ना कहीं जो काम होगा या जो वुमेन के बारे में, अब आप सोचेंगे यहाँ पे कि सर ये स्कीम तो ठीक है, पालना यानी कि बच्चों के लिए क्रेचेस बना दी जाएंगी, बच्चे वहाँ पे रहेंगे, तो इसमें क्या ऐसी चीज़ है। देखो पालना स्कीम जो है ना, इसके पीछे भी एक पूरा का पूरा एक एनालिसिस है जो आपको समझना जरूरी है इस पूरी स्कीम को समझने से पहले, तो उसी से हम बात करेंगे। देखो अब अगर मैं यहाँ पे आपसे सिंपल बात करूं, आज से पहले क्या होता था, पहले ना बहुत ही ज्यादा एक जो टाइम था वो अलग था। आज की डेट में बहुत ज़्यादा रैपिड डेवलपमेंट देखने को मिल रही है और बहुत ज़्यादा ग्रोथ आप लोगों को देखने को मिल रही है, लेकिन ये साथ ही साथ जो पीरियड है ये मैक्सिमम वल्नरेबिलिटी का भी कंसिडर किया जाता है। क्यों? अब MCQs कैसे बनेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। जो हमारा सेंसस हुआ था लास्ट ऑफिशियल 2011 का, उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो 15% जो पॉपुलेशन है कंट्री की वो 6 साल से कम की एज के बच्चे हैं, ठीक है। और अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें जो पहले स्टेट थी, और इस सेंसस के अकॉर्डिंग हमारी स्टेट में 16.10% जो है, यानी कि टोटल 160 मिलियन चिल्ड्रन ऐसे हैं कंट्री में टोटल, और जिसमें से 20 लाख के करीब करीब जो हैं चिल्ड्रन जम्मू कश्मीर में। अब यहाँ पे ये जो डेटा है ये स्टैटिक डेटा है, आपको ये डेटा याद रखना है कि सेंसस के अकॉर्डिंग पॉपुलेशन जो है 6 साल से कम कितने बच्चों की है, ओवरऑल 15% है। जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें, जे एंड के में जो ये पॉपुलेशन है ये आपको 16.10% देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे बात आती है, ठीक है पालना स्कीम की बात हो रही है, सेंसस में बात करी गई है कि 6 साल से कम पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो मेन यहाँ पे मोटिव है वो ये है जो वर्क पार्टिसिपेशन रेट है वुमेन का वो कितना है। अगर हम पूरी कंट्री की बात करें तो 25% है। मान लीजिए अगर हमारी कंट्री में सौ वुमेन्स हैं, या फिर अगर मान लीजिए 4 में से सिर्फ एक ही ऐसी है जो कि काम पे जा रही है, और ये जो डेटा है यहाँ पे अब इस स्कीम का बहुत बड़ा रोल होगा। ये जो वर्क पार्टिसिपेशन रेट है ना वुमेन का, जो 25% है सिर्फ, ये वन ऑफ द लोएस्ट है पूरी दुनिया में, यानी कि 4 में से सिर्फ एक जो वुमेन है वो काम पे जा रही है, और ये दुनिया में लोएस्ट माना जाता है। और जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर में ये जो डेटा है ये 26% है। और ये ऐसी चीज़ नहीं है कि मैं कह रहा हूँ या आप कह रहे हो, ये सेंसस के अकॉर्डिंग चीज़ कही गई थी कि जो वुमेन आ, काम पे जाती हैं, वर्क पार्टिसिपेशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ जे एंड के में 26% है, यानी कि जो बाकी की 74% है वो कोई काम नहीं कर रही हैं। और ये जो रिपोर्ट्स हैं यहाँ पे, ये जो अभी रिसेंट रिपोर्ट, ये तो 2011 का सेंसस है, बट 2024 से 2011 के बीच में जितनी भी रिपोर्ट्स आई हैं वो ये दिखा रहा है कि ये जो वर्क पार्टिसिपेशन है ये और घटती जा रही है वर्क प्लेसेस में। और ये जो पार्टिसिपेशन है क्यों हो रहा है अब ये सब चीज़ें, ये इसलिए हो रहा है क्योंकि लैक ऑफ चाइल्ड केयर जो है एक मेजर बैरियर है to full and equal participation of women in work. अब आपको यहाँ पे इस स्कीम का जो पूरा मोटिव है वो समझ आएगा। अब होता क्या है, ऐसा नहीं है कि वुमेन जो है वो काम नहीं कर सकती, घर का काम जो वुमेन करती हैं, अब आप में से बहुत सारे हमारे साथ ऐसी फीमेल जुड़ी हैं जो कि हाउस वाइफ्स हैं या फिर जो सोचती हैं कि हम लोग कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप लोग कर नहीं सकते हो, सब हर एक इंसान कर सकता है, लेकिन क्या होता है कई बार ना बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अब हम अपने घर पे अपने पेरेंट्स को देखते हैं, मदर्स को देखते हैं या फिर किसी को भी देखते हैं जो ऑफिस में काम करें, उसके अलावा भी वो घर पे जाके मैक्सिमम काम उनके इनसे चीज़ें जो है वो होती हैं। अब होता क्या है, अब सबसे बड़ा रीज़न जो ये माना गया है वो ये है कि लैक ऑफ चाइल्ड केयर, यानी कि अब जैसे मान लीजिए कोई है, किसी घर में अगर छोटा बच्चा होता है उसको प्रॉपर केयर चाहिए, जो हम लोगों ने स्टार्टिंग में ये कहा ना छः साल से कम, अब ऐसे कोई भी अगर बच्चा आता है उसे प्रॉपर केयर चाहिए, उसे पूरा न्यूट्रिशन चाहिए, उसे एक ऐसा एटमॉस्फेयर चाहिए, उसको इन्वायरमेंट उस तरीके का मिलना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें जो हैं, क्योंकि वो अपनी मैक्सिमम ग्रोथ जो है इंसान की इस एज ग्रुप तक हो जाती है। अब ये चीज़ें जो हैं, अब वुमेन जो है मैक्सिमम सेक्रीफाइस करती हैं, उन लोगों वो अपनी प्रोफेशन, मैंने बहुत सारे प्रोफेशनल्स को भी देखे हैं जिन्होंने काम छोड़ दिया इसके लिए। अब ये जो चीज़ है ना, डिक्लाइनिंग जो एक ट्रेंड सा बनता जा रहा था वुमेन पार्टिसिपेशन का वर्कफोर्स को, इसको ध्यान में रखते हुए अब स्कीम का जन्म हुआ। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ठीक है सर क्रेचेस है, नाम यूनिक कर दिया, तो क्या ये किसके लिए, ये ये जो नाम है ना, यहाँ पे हर एक कैटेगरी के लोग आते हैं, हर एक से क्या वो मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा। इनफैक्ट यहाँ तक क्लियर हो चुका होगा आपको कि जो सेंसस के अकॉर्डिंग डेटा है इसको याद रखना, हो सकता है कि एमसीक्यूज आपको डायरेक्ट ही यहाँ पे पूछ लिया जाए कि कितने परसेंट पॉपुलेशन कंट्री की छः साल से कम में है या जे एंड के की कितनी परसेंट पॉपुलेशन छः साल से कम में है, तो ये नंबर भी याद रख लेना, बट परसेंटेज ये ज़्यादा पूछे जाने के चांसेस रहते हैं। और वर्क पार्टिसिपेशन रेट की बात करी जाए वुमेन की, तो ऑल ओवर इंडिया वो 25% है, जम्मू कश्मीर में वो 26% है, और ये लोएस्ट है पूरी दुनिया में, वन ऑफ द लोएस्ट है। तो यहाँ पे अगर बात की जाए इसके अलावा देखो अब होता क्या है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, अब घर पे अगर कोई बच्चा पैदा होता है उसकी मैक्सिमम रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो आती हैं, चाइल्ड केयर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, वो वुमेन के पास आती है। आज से अगर हम बात करें, आप लोगों ने अगर अपने दादा दादी का टाइम देखा होगा या उनकी से कभी कहानी सुनी होगी, तब क्या होता था, तब ना जो बच्चे होते थे वो एक जॉइंट फैमिली में रहते थे। मतलब मान लीजिए दादा दादी हैं, ठीक है, उसके बाद आगे आपको आपके चाचा चाची दिखेंगे, ठीक है, ये एक फैमिली ट्री की अगर मैं बात करूं, और ये सब जो है एक साथ एक ही घर में जो है वो रहते थे। और अगर कभी बच्चा होता भी था तो क्या होता था, विमेन जो है काम पे अगर जाना चाहे तो जा सकती थी, क्योंकि ध्यान रखने के लिए बहुत सारे लोग जो हैं वहां पे होते थे। अब लेकिन जैसे जैसे टाइम बढ़ बढ़ रहा है, जैसे जैसे चीज़ें चेंज हो रही हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। क्या सबसे पहले अगर मैं बात करूं, जो हम लोगों ने डिस्कस करा कि women are more likely than men to bear child care responsibilities, और कंसिस्टेंट फैमिली सपोर्ट जो है यहाँ पे आपको चाहिए ही चाहिए इन चैलेंजेस को भी फेस करने के लिए। लेकिन रिसेंट टाइम में क्या देखने को मिला है, जो कॉम्पोजिशन है फैमिलीज की वो बहुत हद तक चेंज हो रही है। अब न्यूक्लियर फैमिलीज आपको ज़्यादा एक ट्रेंड में देखने को मिल रहा है, जॉइंट और एक्सटेंडेड फैमिली जो थी वो चेंज होती जा रही हैं किसमें, न्यूक्लियर यूनिट्स में। अब अब ये अगर घरों की बात करें, दादा दादी कहीं और रहते हैं, चाचा चाची कहीं और रहते हैं, आप कहीं और रहोगे, आपकी वाइफ कहीं और रहेगी, बच्चे आपके साथ रहेंगे। अब आप मैन है काम पे चले गए, विमेन काम पे चलेगी, तो पीछे जो बच्चा है उसका ध्यान कौन रखेगा? तो ये जो सिनेरियो चेंज हो रहा है ना, इसकी वजह से इस स्कीम की जरूरत और ज्यादा बढ़ गई है। अब होता क्या है, अब यहाँ पे एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर्स का जो एक सपोर्ट रहता था वो अब इतना प्रेजेंट जो है अवेलेबल नहीं रहता है ताकि वो बच्चा का ध्यान रख सकें। वर्किंग मदर्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो पेरेंट्स की चॉइस आती है इस कि किस टाइप का काम करना है, घर पे रहना है या फिर दोनों एक साथ करना है, तो यहाँ पे जो है अब ये जो स्कीम लेके आई गई है यहाँ पे क्या है, availability and affordability of child care facilities. अब देखो इसमें भी बहुत सारी चीज़ें जो है वो फैक्टर्स आते हैं। अब क्रेचेस का कंसेप्ट आया है, क्रेचेस होती क्या है, कहाँ पे लग, ओपन होती है, कितनी दूर होगी। अब ऐसा नहीं है कि मान लो मैं जम्मू में रहता हूँ और गवर्नमेंट क्रेचेस ओपन कर रही है श्रीनगर में फॉर एग्जाम्पल, तो क्या अब यहाँ पे कोई अगर विमेन है वो अपने बच्चों को श्रीनगर तो भेजेगी नहीं, ठीक है, या फिर सेम वाइस एंड वर्सा कोई वहां से यहाँ तो भेजेगी नहीं, और ध्यान रखने के लिए कैसा, वो तो एक हॉस्टल हो जाएगा। बट क्रेचेस क्या होती हैं अभी हम इसको थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा और आपको यहाँ पे और मैं डेटा बताता हूँ।
2017 में एक अमेंडमेंट हुई थी जो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 2016 को जो था उसमें करी गई थी, और यहाँ पे जो मेन शिफ्ट था वो ये था कि क्वालिटी चाइल्ड केयर सर्विसेज जो हैं वो चिल्ड्रन जितने भी होंगे छः महीने से लेकर छः साल के बीच में जितने भी एम्प्लॉयर्स हैं उनके लिए ये जो वर्कफोर्स है पचास वर्कर से ज़्यादा ये बनाई जाएगी। अब ये पहला एक जो आपको याद रखनी है चीज़ वो ये है कि किस एक्ट में चेंज हुआ था, कब हुआ था, अमेंडमेंट जो है ये कब की गई थी। ये मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट में करी गई थी। Ministry of women and child development जो है हमारे इंडिया की जो एक मिनिस्ट्री है। अब आप लोगों के लिए होमवर्क है, आपको बताना है कि इस समय इसकी मिनिस्टर कौन है। अपने नोट्स में लिख लेना या फिर गूगल पर सर्च कर लेना। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक नेशनल मिनिमम गाइडलाइंस जो है वो बनाई थी ताकि जिसे भी क्रेचेस जो है अगर रन करनी है तो वो किस तरीके से कर सकती हैं। दो नवंबर 2018 को ये किया गया था। आपको ये डेट एग्जैक्ट याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये जो डेटा है ये मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट में लेकिन ऐड किया गया था, आपको ये याद रखना है। वहां पे डायरेक्ट पूछा जाएगा कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा, जो अब MCQs बनते हैं वो किस तरीके से बनते हैं, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे पूछा जा सकता है कि किस मिनिस्ट्री के द्वारा ये किया गया था, और साथ ही साथ आपको ये पूछा जाएगा कि मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट कौन सा था, 2016, 17, 18, 19। तो याद रखना 2017 में किया था कि जितने भी यहाँ पे जो वुमेन हैं जो चाहती हैं कि वो काम कर सकें और गेन जो है एम्प्लॉयड रह सकें, तो उनके लिए क्या क्या चीज़ें की जाएंगी उस पर थोड़ी सी बात करते हैं। Ministry of women and child care या फिर चाइल्ड डेवलपमेंट के अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने साथ ही साथ फाइनेंशियल असिस्टेंस बहुत सारे एनजीओज को जो है दिया था ताकि वो क्रेचेस जो है वो बना सके नेशनल क्रेच स्कीम के तहत। और साथ ही साथ अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर की सिर्फ, तो यहाँ पे डेटा याद रखना, जम्मू कश्मीर में 561 क्रेचेस जो हैं वो फंडेड करी गई हैं इस स्कीम के तहत पिछले कुछ सालों में। और जिसका अगर ध्यान रखा जाए तो अगर टोटल ग्यारह लाख सत्ताईस हजार छह सौ तेईस जो वर्किंग मदर्स हैं या जम्मू कश्मीर में, As per 2011 census in Jammu and Kashmir, the number of creches does not seem to suffice the requirement. अब देखो रिक्वायरमेंट, अब देखो होता क्या है टोटल अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें, यहाँ से डायरेक्ट एमसीक्यू जे एंड के के रिस्पेक्ट में मैं आपको ये चीज़ पढ़ा रहा हूँ। होता क्या है, अब जम्मू कश्मीर में जो मदर्स हैं, मान लो जो वर्किंग मदर्स हैं, वो है आपकी ग्यारह लाख के करीब करीब। टोटल क्रेचेस कितनी है, वो है 561। अगर एक घर पे एक बच्चा अगर है तो 561 को अगर आप डिवाइड कर देते हैं 11 लाख से, तो कितने बच्चे एक क्रिच में होंगे? अगर हम सिंपल लॉजिक लगाएं, और ये जो डेटा है, ये जो सेंसस का अकॉर्डिंग आया है कि जम्मू कश्मीर में नंबर ऑफ क्रेचेस उतनी नहीं है जितनी रिक्वायर्ड है, क्योंकि आप लोग यहाँ से डेटा डायरेक्ट देख सकते हो। ग्यारह लाख सत्ताईस हज़ार जो है वर्किंग मदर्स हैं, लेकिन सिर्फ 561 क्रेचेस जो है वो टोटल जम्मू कश्मीर में आपको देखने को मिलेगी। अब इसके लिए जम्मू एंड कश्मीर के अलावा जो women and child development ministry है, गवर्नमेंट इंडिया है, वो क्या कर रही है, वो फाइनेंशियल असिस्टेंस दे रही है बहुत सारे एनजीओज को कि आप लोग ये चीज़ें बनाओ, किसके अंडर, नेशनल क्रेच स्कीम को, जिसको पालना भी आप लोग देखते हैं। और यहाँ पे ये पाया गया था कि बहुत सारी गाइडलाइंस, अब देखो क्या होता है, अब वापस से मान लो मैं हूं या आप हैं, ठीक है, मान लो मैं हूं, मेरे साथ तो चलो अभी शादी हुई नहीं है, मान लो आप हैं और आपकी कोई वाइफ है, आपको अपने बच्चे के लिए एक क्रिच चाहिए, या फिर आपको एक पालना स्कीम के तहत या जिस भी चीज़ के तहत आपको चाहते हो कि आपका बच्चा कहीं जाए, तब तक आप लोग अपने ऑफिसेज में काम कर लें, ठीक है। अब ऐसा तो होगा नहीं कि आप अपने बच्चे को किसी भी जगह पे छोड़ दोगे, वहाँ पे क्या फैसिलिटीज़ हैं उसका ध्यान कौन रख रहा है, वहाँ पे उसको कैसा इन्वायरमेंट मिल रहा है, क्या वहाँ पे उसको खाना मिल रहा है, क्या वहाँ पे उसको ध्यान रखा जा रहा है, क्या जो जगह है वो हाइजेनिक है, क्या उसको प्रॉपर न्यूट्रिशनल मील मिल रहा है, अगर मिल रहा है तो इन सब चीज़ों का ध्यान कैसे रखा जाएगा, कौन रखेगा। तो ये जो चीज़ है यहाँ पे बहुत सारी गाइडलाइंस जो हैं वो लेके जो है आई जाती है टाइम टू टाइम, क्लियर। अब यहाँ पे क्या पाया गया था, एक डिटेल्ड गाइडलाइन जो है इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए कि नेशनल क्रेच स्कीम जो जम्मू कश्मीर में है उसको किस तरीके से लाया जाएगा। और यहाँ पे जो अर्बन है, रूरल एरियाज हैं, या फिर जितने भी रोड कनेक्टिविटी जो है UT primary health care infrastructure की, पोर्टेबल वाटर है, इलेक्ट्रिसिटी है, तो इन सब का जो है ध्यान रखा जाएगा इस प्रॉपर गाइडलाइंस के थ्रू। अब यहाँ तक जो हम लोगों ने चीज़ों को पढ़ा है, मैं एक बार थोड़ा सा आपको बताता हूँ, बट पहले एक बार डेफिनेशन पे आने से पहले मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। ये जो डेटा है बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आपसे MCQs की अगर हम बात करें, देखो कई बार क्या होता है स्कीम्स हम लोग पढ़ते तो हैं, और जिस तरीके से मेरे को आप लोगों का फीडबैक मिलता है कि मैं जो चीज़ पढ़ाता हूँ वो पहली बार में ही दिमाग में फिट हो जाती है, लेकिन अब मेन टारगेट ये है कि हमें एग्जाम में MCQs निकालने हैं। दस नंबर की सेक्शन है, हमें दस में से दस नंबर स्कोर करना है। अगर मैंने जिम्मेदारी ली है तो आप लोग करोगे। अब बात करते हैं यहाँ पे पहली चीज़ क्या पढ़ी थी हम लोगों ने, सेंसस के अकॉर्डिंग टोटल 15% पॉपुलेशन ऐसी है जो कि 6 साल से कम की है। जम्मू कश्मीर की अगर बात करूं तो ये सेंसस हमारा कहता है कि हमारे जे एंड के में 16.10 है। अप्रोक्सीमेट 20 लाख चिल्ड्रन ऐसे हैं जो कि 6 साल के से कम में हैं इस समय।
वर्क पार्टिसिपेशन की बात करें, ऑल ओवर इंडिया वुमेन जो है 25% काम करती हैं, यानी कि हर चार में से सिर्फ एक ही वर्किंग वुमेन है। बट जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहाँ पे जो है 26% है एज पर 2011 सेंसस। दुनिया में ये वन ऑफ द लोएस्ट है, इससे भी कम बहुत सारी जगहों पे है, लेकिन ये लोएस्ट रैंक्स में कंसीडर किया जाता है। अब चाइल्ड केयर बैरियर जो है यहाँ पे मेन हम लोगों ने डिस्कस किया था। इसके बाद हम लोगों ने क्या देखा था, किस वजह से जो सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है क्रेचेस की, वो ये है कि पहले जॉइंट फैमिलीज होती थी तो घर पे ध्यान रखने वाले लोग बहुत सारे होते थे। अब क्या हो गया है, अब ऐसा एटमॉस्फेयर है, ऐसी ऐसे चेंजेस देखने को मिल रहे हैं कि न्यूक्लियर यूनिट्स हैं, और जिसकी वजह से जो अब प्रॉपर पहले ध्यान मिलता था अब वैसा नहीं मिल पा रहा। तो यहाँ पे जो है चाइल्ड केयर फैसिलिटीज़ को अब एक तो अवेलेबल किस तरीके से करवाना है और अफोर्डेबिलिटी का ध्यान रखते हुए किस तरीके से करवाना है, इसलिए ये स्कीम जो है लाई गई है। इसके अलावा 2017 में किस एक्ट में अमेंडमेंट हुई थी, वो था मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 2017 का, जिसमें करी गई थी, जिसके तहत बहुत सारी चीज़ें थी। किस किस मिनिस्ट्री का यहाँ पे रोल था, वो थी ministry of women and child development, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ पे इन चीज़ों को किया था। इसके अलावा ministry of child and women and child development की बात की जाए, अब डेटा पे वापस से आते हैं, जम्मू कश्मीर में 11 लाख से ज़्यादा विमेन के लिए जो मदर्स हैं उनके लिए सिर्फ 561 क्रेचेस रखी हैं, जिसको कि क्लियरली दिखता है कि वो उतनी सफिशिएंट नहीं है जितनी रिक्वायरमेंट है। तो इसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, वो फाइनेंशियल असिस्टेंस दे रही है, बहुत सारी ग्रांट्स दे रही है एनजीओ को कि आप भी ये सेटअप करें। और इसके साथ साथ ही जो है बहुत सारी गाइडलाइंस टाइम टू टाइम आती हैं, जिसको आपको थोड़ा सा अपडेटेड को याद रखना है। यहाँ तक क्लियर है तो अब बात करेंगे इस पूरी स्कीम के ऊपर। देखो यहाँ पे थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, इसको ठीक कर देना। क्रेच जो है बेसिकली अब होता क्या है, कंसेप्ट जो है क्रेचेस का वो क्या है। क्रेच क्या है, एक फैसिलिटी होती है जो एनेबल करती है पेरेंट्स को to leave their children while they are at work. अब होगा क्या, अब मैंने जैसे आपको पहले बताया, मैं हूं, मान लीजिए यहाँ पे कोई आप, अब जैसे मेरी वाइफ है सपोज, और हमारा कोई एक बच्चा अभी है नहीं, या वाइफ भी नहीं है, बच्चा भी नहीं है, ठीक है, तो चीज़ का ध्यान रखना। अब होता क्या है, अब इस केस में क्या होता है, अब मान लीजिए कोई, मान लो ए और बी हैं, अगर किसी को यहाँ पे अपने बच्चों को वो क्या कर सकते हैं, वो इन क्रेचेस में छोड़ सकते हैं जब वो अपने काम पे जाते हैं। और एक प्रॉपर ऐसा एनवायरनमेंट बनाने की कोशिश की जा रही है जहां पे क्रेचेस जो है वो इस तरीके से डिजाइन की जा रही है जो कि एक ग्रुप केयर जो है चिल्ड्रन को दे सके, जो कि usually up to six years of age के होंगे, जिनको केयर चाहिए, गाइडेंस चाहिए, सुपरविजन चाहिए away from their home during the day, ठीक है।
बहुत सारी क्रेचेस ऑलरेडी यहाँ पे अब ओपन हो रही हैं आहिस्ता आहिस्ता। अब होगा क्या, ये बच्चों को यहाँ पे छोड़ेंगे और छः साल के बच्चों के लिए वैसे भी अभी जैसे हमारी एजुकेशन पॉलिसीज में चेंज आ रहे हैं, उनके ऊपर इतना बर्डन अब किसी चीज़ के भी कहीं से भी नहीं रहेगा। अब ये बच्चे जो रहेंगे इस क्रेचेस में, यहाँ पे इनका बहुत ध्यान दिया जाएगा। कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं बनाने का। सबसे पहला क्या है, डे केयर फैसिलिटीज दी जाएगी छः महीने से लेके छः साल तक के बच्चों को लिए। अब छः महीने क्यों है, क्योंकि देखो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो या प्राइवेट डिपार्टमेंट हो, छः महीने तक एक मेटर्निटी लीव जो है वो मिलती है। अगर कोई भी मदर बनता है बनती है तो उनको मेटर्निटी लीव मिलती है छः महीने के लिए। उसके बाद आपको ऑफिस में वापस जाना पड़ता है और वो जब आप ऑफिस में वापस जाओगे तो यहाँ पे ये टाइम याद रखना, छः महीने से लेके छः साल के बच्चों के लिए ये फैसिलिटीज़ बनाई जाती हैं और working mothers in their community. इसके अलावा न्यूट्रिशन और हेल्थ स्टेटस जो है चिल्ड्रन का, उसको किस तरीके से इम्प्रूव किया जाए। देखो अब जब बच्चा छोटा है उसको क्या चीज़ उसके लिए बेस्ट है खाने के लिए, किस क्या क्या न्यूट्रिशन उसको चाहिए, हेल्थ स्टेटस क्या है उसका, आ, किसी को ज़्यादा ध्यान चाहिए होता है, कोई माल न्यूट्रिशन तो नहीं है किस तरीके का, तो वो सब चीज़ें जो है यहाँ पे कोशिश की जाती है कि इसको कवर किया जाए। अब जैसे पोषण, हमारी दो स्कीम्स हम लोग और पढ़ेंगे, पोषण स्कीम को और पढ़ेंगे और एक इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम को पढ़ेंगे। तो ये दोनों को भी यहाँ पे एक तरीके से आप लोग मान सकते हैं इंटरलिंक्ड किया गया है इसके साथ। फिजिकल किस तरीके से to promote physical, cognitive, social और इमोशनल डेवलपमेंट जो है चिल्ड्रन की की जाए। अब ऐसा नहीं है कि बच्चा पेरेंट्स से दूर है, क्योंकि एक बहुत ही छोटी एज का बच्चा अगर पेरेंट्स से दूर रहता है तो वहाँ पे बहुत सारे इमोशनल किस तरीके से होगा, उसके फिजिकल किस तरीके से होगा, तो ये सारी चीज़ें जो हैं, सोशल किस तरीके से होगा, इन सब चीज़ों का ध्यान रखा जाता है और एडुकेट किया जाता है और एम्पावर किया जाता है यहाँ पे पेरेंट्स को और केयर गिवर्स को फॉर बेटर चाइल्ड केयर। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो चीज़ें हैं इसका ध्यान रखा जाता है। मेन ऑब्जेक्टिव स्कीम का यही है। इसके अलावा अगर हम बात करें सर्विसेज क्या क्या प्रोवाइड की जाती हैं, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सर्विसेज को लेके तो डे केयर फैसिलिटीज़ दी जाती हैं जिसमें आपको स्लीपिंग फैसिलिटीज़ भी मिलती हैं। इसके अलावा early stimulation for child children below three years and pre school education for three to six years. अब जैसे कोई अगर तीन साल से छोटा है उसको क्या ही वहाँ पे उसको पढ़ाया जाएगा, उसको मेन ये होता है कि उसको एक ऐसा एटमॉस्फेयर बस उसके लिए बना दिया जाए, और जो तीन से छः साल के हैं उसको प्री स्कूल एजुकेशन भी वहाँ पे दिया जाता है। सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन दिया जाता है जो कि लोकली सोर्स किया जाता है अपने एंड पे। ग्रोथ की जो उनकी मॉनिटरिंग होती है कि क्या उनकी ग्रोथ हो रही है, हेल्थ चेकअप्स होते हैं, इम्यूनाइजेशन होते हैं, जैसे टाइम टू टाइम जो उनको वैक्सीन वैक्सीनेशन होनी है, वो सब चीज़ का ध्यान इस स्कीम में रखा जाता है। और यहाँ पे क्रेचेस इस चीज़ को ध्यान रखती है, क्योंकि पेरेंट्स देखो आपको वैसे ही पता है कि वर्किंग होंगे तो वो नहीं कर पाएंगे उस चीज़ को, तो ये क्रेचेस जो है इसका ध्यान रखती हैं।
टारगेट ग्रुप की अगर बात करूँ तो फैसिलिटी जो है मेनली जो रखी गई है वो छः महीने से लेके छः साल तक रखी गई है। ये डायरेक्ट MCQs बनेगा एग्जाम में अगर इस स्कीम से पूछा गया तो कि कितने से कितने एज ग्रुप के बच्चे जो हैं वो इस पालना स्कीम में आते हैं, तो वो छः महीने से लेके छः साल तक के बच्चों को यहाँ पे आता है। अब देखो, एक तो क्रेच की टाइमिंग भी होगी, क्रेच की लोकेशन भी होगी। अब ऐसा नहीं है वही जो मैंने आपको स्टार्टिंग में एग्जांपल दी कि कोई बंदा जम्मू में रहता है उसको क्रेच बोल दिया कि भाई उधमपुर में है वहाँ पे कर लो, ऐसा नहीं होता। अब क्रेच की टाइमिंग क्या होती है, देखो मोस्टली जो पेरेंट्स हैं वो आठ घंटे दिन में काम करते हैं, तो ये जो क्रेच की टाइमिंग है तो ये भी फ्लेक्सिबल रखी गई है वर्किंग आवर्स के ऊपर डिपेंड करते हुए, अपने पेरेंट्स की टाइमिंग के ऊपर डिपेंड करते हुए, और प्रेफरेबली जो है आठ घंटे से लेकर दस घंटे तक ये काम करती है और एटलीस्ट छब्बीस दिन जो है महीने में ये ओपन रहती है। Exercise with regard to the working pattern, shift system बनाया जाता है अपने उस एरियाज में जो क्रेचेस हैं वो किस तरीके से इसको करेंगी, वर्क वर्कर्स का फ्लो क्या रहेगा, शिफ्ट सिस्टम पे रखता है कि इस टाइम पे कितने लोग, इस टाइम पे कितने लोग उस एरिया में। क्रेच टाइमिंग जो है वो सूट करनी चाहिए पेरेंट्स की नीड को in general. In case establishment has day and night shift then the creche should also run in shifts and the said area and should try to respond to the needs of the parent and keep the best interest of the children as well. अब मान लीजिए कोई क्रेच आपकी ओपन हो रही है उस जे एंड के में, तो चलो अभी नाइट शिफ्ट का इतना कंसेप्ट नहीं है। मान लीजिए अगर आप बाहर कहीं काम करते हैं, वहाँ पे नाइट शिफ्ट के लिए होता है, तो वहाँ पे क्रेच जो है वो नाइट शिफ्ट के अकॉर्डिंग भी काम करती है। तो उस उस जो टाइमिंग्स हैं वो कहीं ना कहीं फ्लेक्सिबल रखी गई है, ऐसा नहीं है कि फिक्स्ड होंगी। तो ये जो है एक पहली चीज़ रखी गई है। दूसरी चीज़ की अगर हम बात करें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है क्रेच की लोकेशन क्या होगी। देखो मेन क्या रहता है, क्रेच जो है वो एक तो पहली चीज़ सेफ और सिक्योर प्लेस में होनी चाहिए, ठीक है। सेफ और सिक्योर का क्या मतलब होता है कि जहाँ पे भी क्रेच ओपन हो रही है, लोकेलिटी कैसी है, एरिया कैसा है, बच्चों के लिए कैसा है। दूसरी चीज़ क्या है, चाइल्ड फ्रेंडली होनी चाहिए। क्रेच जो है वो जो घर है बच्चों का और या फिर जहाँ पे उनकी मदर्स काम कर रही हैं उससे आधा या एक किलोमीटर की रेडियस में होनी चाहिए। किस रीज़न की वजह से, कहीं अब जैसे छोटे बच्चे हैं अगर उनको ब्रेस्ट फीडिंग चाहिए तो कन्वीनियंट होना चाहिए कि वो वहाँ पे विजिट कर सकें जो मदर्स हैं। दूसरी चीज़ पेरेंट्स जो हैं वो कांटेक्ट में रहें, अगर कर को कुछ इमरजेंसी हो जाती है तो पेरेंट्स तक वो चीज़ पहुंचाई जा सके। ईजियर रहे कि बच्चों को वहाँ से पिकअप करना या फिर उनको वापस से भेजना। If the child is absent for a long period of time, मान लो क्रेच में किसी ने एनरोल किया बट बहुत टाइम से हफ्तों हफ्तों से वो बच्चा आ नहीं रहा, तो जो क्रेच वर्कर है वो भी जा सकते हैं वहाँ पे to inquire about the child from his her home और the work place of parents. और अगर मैं साथ ही साथ बात करूं, as far as possible the creche environment should be akin to the child home atmosphere, जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और ऑल्सो रिफ्लेक्ट करे कि जो एक लाइफस्टाइल है उस कम्युनिटी का। ठीक है, देखो आज की क्लास में मैं आपको इससे ज़्यादा चीज़ें जो है वो नहीं कराऊंगा। रीज़न क्या है मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ। अगर मैं इस क्लास में आपको और ज़्यादा पढ़ाऊंगा तो आप लोग जो पुरानी चीज़ें हैं वो भूल जाओगे। तो आज मैं आपको सिर्फ इतना ही रखूँगा कि क्रेच सिस्टम होता क्या है, रीज़न क्या है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि आ, क्या मेन रीजंस हैं, अभी इसमें मैं आपको बता दूं हार्डली हमने दस परसेंट भी नहीं पढ़ा। अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं हम लोगों को भी डिटेल में और पढ़नी है। नेशनल जो हमारी क्रेच स्कीम है अगर हम बात करें तो उसकी, इसके ऊपर हमें हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें अभी और पढ़नी है। अभी तो सिर्फ मैंने आपको लोकेशन पे बताया है, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, क्या नॉर्म स्टैंडर्ड्स होने चाहिए, क्रेच का इन्वायरमेंट क्या होना चाहिए। एक, इसके अलावा अगर हम बात करें सेफ्टी प्रिकॉशंस क्या होने चाहिए, जो ये आंगनवाड़ी इसको कन्वर्ट किया जा रहा है तो ये क्यों किया जा रहा है, हेल्थ प्रैक्टिसेस क्या होने चाहिए, न्यूट्रिशन प्रैक्टिसेस जो मैंने आपको बताया कि तीन टाइम दिन में मील सर्व होना चाहिए, तो ये सब हम लोग अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। उसमें मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि रिकॉर्ड किस तरीके से मेंटेन होगा, रजिस्टर कैसे मेंटेन होते हैं, और ये सारी जो चीज़ें हैं, ट्रांजैक्शंस किस तरीके से होती हैं, या फिर अगर हम बात करें हाइजीन सैनिटेशन प्रोडक्ट के ऊपर मैंने आपको पूरा डिटेल में हम बात करेंगे। अब क्या यहाँ पे कुछ पे करना होता है या नहीं पे करना होता, तो ये सब डिटेल में हम पढ़ेंगे। लेक्चर थोड़ा सा बड़ा होगा बट स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ताकि आपको सब चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाए। और कल को कोई आपको ऐसा नहीं हो कि क्रेच वर्कर कौन हो सकते हैं, ये सब डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। आज मैं सिर्फ इतना ही रखूँगा, ज़्यादा मैं इसको डिटेल में लेके जाऊँगा। तो आज के लिए आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा। बाकी मिलेंगे एक पार्ट सेकंड के साथ। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आप लोग हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं ऐप पे, Triple s ऐप पे आपको ये कोर्स Complete Course मिल जाएगा, जिसमें अभी बहुत जल्द हम लोग ये इसको कोशिश करें ख़त्म करके टेस्ट को भी शुरू कर दें। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाज़त। Have a nice day, bye bye, take care, all the very best.